नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है live वर्ल्ड में। आज हम बात करेंगे अनुकंपा नियुक्ति के संबंध में। जो शिक्षक पंचायत साथी हैं उनके परिजनों को अनुकंपा नियुक्ति के संबंध में निर्देशों का बहुत समय से इंतजार था। लगभग साढ़े तीन हजार जो शिक्षकों के आश्रित हैं, शिक्षक पंचायत जो हैं उनके आश्रित हैं, उनके सामने एक प्रश्न था कि अनुकंपा नियुक्ति कब तक मिलेगी। और जो अनुकंपा नियुक्ति 2010 से अभी तक नहीं मिली, लगभग आठ साल हो गए। शिक्षकों के साथ जो आश्रित हैं उन्हें बहुत समय तक इंतजार करना पड़ा और अब इस संबंध में शासन का आदेश जारी हो गया है और ये उम्मीद की जा रही है कि इनके नियमों के आने के बाद अब अनुकंपा नियुक्ति बहुत तीव्रता से हो पाएगा, बहुत जल्द हो जाएगा। देखिए, ये जो नियम हैं वे जारी हुए हैं उनतीस सितंबर को, जिसके बारे में हम अभी आपको पूरी जानकारी देंगे और उसमें बताया गया है कि ये नियम कब लागू होंगे, कब तक इनमें काम होगा और क्या-क्या शर्तें होंगी। तो इसमें अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये जो पूरा नियम है ये यहाँ पर दिया गया है। ये उनतीस नौ दो हज़ार अट्ठारह को जारी हुआ है आदेश, जिसमें समस्त मुख्य कार्यपालन अधिकारी और समस्त मुख्य कार्यपालन अधिकारी जनपदों को ये कहा गया है कि वे जल्दी से जल्दी सारे प्रकरणों पर निराकरण कर दें। और इसमें बताया गया है कि किस प्रकार से होगा। जो सहायक शिक्षक पंचायत हैं उस पद पर नियुक्ति के लिए बारहवीं उत्तीर्ण और डीएड या बीएलएड या टीईटी उत्तीर्ण होना होता है। तो इसके लिए निर्देश दिया गया है कि यदि जो दिवंगत हैं उनके आश्रित जो हैं अगर वो योग्यता हासिल नहीं कर पाए, यदि शैक्षणिक योग्यता नहीं है उनके पास, बारहवीं डीएड या बीएलएड नहीं है, तो उनको समय दिया जाएगा। इसके लिए अलग से समय दिया जाएगा शैक्षणिक योग्यता के लिए डीएड, बीएल या टीईटी करने के लिए तीन साल का समय। इसके साथ साथ जो शैक्षणिक योग्यता है, जो बारहवीं उत्तीर्ण की योग्यता है, यदि वो नहीं है तो उसके लिए तीन साल और दिया जाएगा। इस प्रकार कुल छः वर्ष दिए जाएंगे। तो दिवंगत शिक्षक पंचायत के जो आश्रित हैं वे यदि योग्यता नहीं रखते हैं या कि बीएड, डीए, बीएलएड, डीएड और टीईटी नहीं है तो उन्हें समय मिलेगा और अनुकंपा नियुक्ति शीघ्रता शीघ्र दिया जाएगा, उनको अभी अनुकंपा नियुक्ति दे दिया जाएगा और उनके बाद उस उनको समय मिलेगा कि वे अपनी शैक्षणिक योग्यता को पूरा कर सकते हैं। इस प्रकार कुल छः वर्षों का समय प्रदान किया जाएगा। एक बहुत अच्छा निर्णय है ये जो आया है। इससे जितने भी शिक्षक पंचायत, इसमें ध्यान दीजिए, अभी शिक्षकों का संविलियन किया गया है शिक्षक एलबी के रूप में, तो उस संबंध में ये आदेश नहीं है, ये आदेश है शिक्षक पंचायत के संबंध में। शिक्षक एलबी के संबंध में आदेश बाद में आएगा, लेकिन शिक्षक पंचायत जो शिक्षक एलबी बने हैं उनके बनने से पहले के जो प्रकरण हैं, लगभग आठ वर्षों के प्रकरण हैं, साढ़े तीन हज़ार प्रकरण हैं, उसके संबंध में ये आदेश है। तो ये छः वर्ष की समय सीमा दी गई है और सारे केसों का निराकरण अविलंब किया जाएगा, ऐसा आदेश दिया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो जारी किया है। संचालक पंचायत संचालनालय से जारी हुआ है अटल नगर रायपुर से। और इसमें अब ये स्पष्ट हो गया है कि जितने भी प्रकरण लंबित हैं आज तक के, उन पर निराकरण आ जाएगा। तो सभी शिक्षकों को बधाई हो कि उनके प्रकरणों पर निराकरण के लिए आदेश आ गया है। तो जितने भी शिक्षक और उनके आश्रित इन प्रकरणों से प्रभावित हैं, वे जल्द से जल्द अपना आवेदन इत्यादि प्रस्तुत कर ले, अपने स्टेटस देख लें कि उनका प्रकरण कहाँ तक पहुँचा है। और अब उम्मीद की जा रही है कि जो अनुकंपा नियुक्ति प्रकरण है उनमें सभी का निराकरण जल्द से जल्द हो जाएगा। तो live वर्ल्ड में आज के लिए इतना ही साथियों, धन्यवाद, नमस्कार।